आप देखिए यह विडियो, माया ट्यूटर पर मुफ्त कूपन कोड साइट पर बैनर में दिया गया है, अभी पंजी करन करें, फ्री में ओनलाइन क्लास लें हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं, प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगाकर जीवन यापन करते हैं, लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके, इतने सारे महान शिक्षन आपन करें, आपके आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खोदिया है, वेब साइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका, लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स डॉट कॉम पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाएं लेने के लिए कर सकते है यदि आप केवल एक बार वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और इन कक्षाओं को सूची बद करते हैं, तो आप अगले वर्ष फिर से इन कक्षाओं का उप्योग कर सकते हैं प्रोबोटिक्स के लिए कक्षाएं सूची बद होने के बाद बाद में कक्षाएं लेने की कोई आवश्यक्ता नहीं है साथ ही अब आप जूमैप और गूगल मीट के जरिये लाइव क्लासेज ले सकते हैं, यह सब माया वैब पोर्टल के जरिये बड़ी आसानी से किया जा सकता है आपके छात्रों के अलावा अन्यदूर के छात्र इस पोर्टल के माध्यम से आपको धून सकते हैं उन्हें अपना छात्र बनाएं और कक्षाई लें एक और विशेशता यह है कि आपको बहुत सारे चूशन चात्र मिलते हैं इस युग में जहां शिक्षा एक व्यवसाय बन गया है या साबित करके की शिक्षा केवल एक व्यवसाय नहीं है अपने कोशल को साबित करी बहतर आए प्राप्त करी अधिक जानने के लिए यह वीडियो दे प्रश्न एक कौन उप्योग कर सकता है mytutor.com दुनिया भर के शिक्षक और संस्थान ट्यूशन लेने के लिए इस वेब पोर्टल का उप्योग कर सकते हैं दुनिया एक ओनलाइन क्लास की तरफ बढ़ रही है फिर आपके छात्र एक ओनलाइन कक्षा में चले जाएंगे ओनलाइन ट्यूशन क्लास लेने के लिए आपको एक वेब साइट बनानी होगी यह बहुत महेंगा है लेकिन सामान्य शिक्षक इस वेब साइट के माध्यम से बहुत ही कम लागत में ट्यूशन ले सकते हैं Robotics क्लास क्या है? Robotics कक्षाएं एक Web Portal की मदद से आयोजित की जाने वाली कक्षाएं हैं जो एक बार ली गई ट्यूशन कक्षाओं की डिजिटल फाइलों का उप्योग करती हैं Web Portal पर डेनिक कक्षाओं के विडियो और नोर्स की सूची बनाएं इनका उपयोग बाद में बिना कक्षाइं लिए छात्रों को ट्यूशन कक्षाइं देने के लिए किया जा सकता है. शिक्षकों को बाद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है. अधिक जानकारी के लिए ये कैसे काम करता है, देखें. माया वेब पोर्टल पर मैं किन विशयों की ट्यूशन ले सकता हूँ? स्कूल पाठ्यक्रम, कॉलेज पाठ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, करनाटक संगीत, संगीत वाध्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पी एस सी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाशा अध्ययन, आप लेखानकन, मनो विज्ञान, दर्शन, यह सब विशय जैस सभी विशयों में कक्षाएं ले सकते हैं, शिक्षक छात्रों से फीज कैसे लेते हैं, फीज सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए, इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पैमिंट वॉलेट क्यू आर कोड प्रदर्शित कर करने के विकल्प हैं, क्या मुझे माया ट्यूटर को छात्र शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं, इस वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है, शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है, माया पोर्टल क माध्यम से ओनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क्या है माया बहुत कम मास से किराया लेती है अधे जानकारी के लिए मूल्य देखें क्या मुझे भुगतान करने से पहले डेमो मिल सकता है जी हां बिलकुल आपको साथ दिन का डेमो मिलेगा शिक्षकों के लिए डेमो होगा यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो आपको पहले साथ दिनों के लिए सभी सुविधाओं के साथ एक डेमो प्राप्त होगा मत भूलो यदि आप एक शिक्षक हैं तो केवल पहली बार शिक्षक के रूप में पंजी करन करें यदि आप एक छ से प्रापत करें, अगर आप शिख्षक हैं तो यहां शिख्षक के रूप में पंजी करन करें पहले इस फॉर्म को भरेन, नियम और शर्तने स्वीकार करें, रजिस्टर पर ख्लेक करें अपने मेल पर जाने के बाद, माया ट्यूटर सिक्रियन मेल खोले, सक्रियल लिंक पर खिलेक करें, मेम्बर लोगिन का चायन करने के बाद, अपना मेल आईडी और पासवर्ट दरज करें और फिर लोगिन करें, यह आ, गूगल के साथ लोगिन चुने, देमो अब तैयार है, अपना पार्थ्यक्रम और मॉडिूल बनाएं. डेमो के बाद माया वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है? खृप्या यह कीमत देखें. इस पोर्टल पर कितने पार्थ्यक्रम सूची बद किये जा सकते हैं? पाठ्यक्रम असीमित के रूप में सूचीबद किया जा सकता है इस पोर्टल में कितने छात्रों को जोड़ा जा सकता है आप असीमित छात्रों को जोड़ सकते है क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है आप यूट्यूब लाइव विडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं अभी रजिस्टर करें और अधेग जानकारी के लिए देमो आजमाएं पार्थ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है एक बार शिक्षक बंजीक्रित हो जाने के बाद पार्थ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं पीडिएफ कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें इस पर हर जगह विडियो होंगे आए इन विडियो को देखें और पार्थ्यक्रम की सूची बनाएं मैं एक छात्र हूँ, क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्ख देना होगा? नहीं, यह छात्रों के लिए 100% मुफ्थ है छात्र शिक्षक और पाठ्यक्रम पा सकते हैं लेकिन ट्यूशन फीज सीधे शिक्षकों को देनी होगी मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पाठ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूँ? पाठ्यक्रम का नाम, शिक्षण विशय संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें स्थान दर्ज करें और खोजें, अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं, यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्य स्थानों के नामों से खोजें, वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें, अब आप इस शिक्षक का संपर्ख पता, WhatsApp नमबर और पाठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं यहां आप सीधे शिक्षकों के WhatsApp पर चैट कर सकते हैं या शिक्षक यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रही हैं तो आपको पंजी करन या लॉग इन करने की आवश्यक्ता है। एक रजिस्टर क्या है? लॉग इन क्या है? यदि आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजी करन करना होगा। यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहां एक छात्र के रूप में पंजी करन करना होगा। मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजी करन करें। यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं, तो आप इस पर जाने के बाद, माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोले, एक्टिवेट लिंक पर ख्लेक करें, रजिस्टर अब पूरा हो गया है, अब आप अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट डाल कर लॉग इन कर सकते हैं, चयन करें, मेंबर पहुझ, अपनी मेल आईडी और पास्व को खोजें, जिनकी आपको आवश्यक्ता है, इसके लिए यहां खोजें, को ख dif कुष्यक्ता है, अबनाु है जिनकी आपता है, अबनाँ कर दये कल्चोंधिक मेल आ उरेश मेल सकते हैं, झाल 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 झाल